नमस्कार, मेरा नाम है निवेदिता शांडिल्य और आप देख रहे हैं Molitics. वित्त मंत्री nirmala sitharaman के पास चुनाव लड़ने के लिए पैसे ही नहीं है। जी हां, देश की वित्त मंत्री और सबसे अमीर पार्टी की सदस्य इतनी गरीब कैसे हो गई? nirmala sitharaman ने अपने हालिया बयान में कहा है कि वो आने वाले लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी क्योंकि उनके पास चुनाव लड़ने के लिए पैसा नहीं है। nirmala sitharaman से जब सवाल पूछा गया कि वो चुनाव क्यों नहीं लड़ेंगी तो उन्होंने कहा कि एक सप्ताह या दस दिन तक सोचने के बाद मैं बस इतना ही कहना चाहती हूं कि नहीं, मेरे पास चुनाव लड़ने के लिए उतने पैसे नहीं हैं। मुझे भी दिक्कत है, चाहे वो आंध्र प्रदेश हो या फिर तमिलनाडु। उनसे सवाल पूछा गया कि देश के वित्त मंत्री के पास चुनाव लड़ने के लिए पैसे क्यों नहीं हैं। इस पर उन्होंने कहा कि भारत की संचित निधि उनकी निजी निधि नहीं है। मेरा वेतन, मेरी कमाई और मेरी बचत मेरी है, भारत की संचित निधि नहीं है। इससे पहले कि आप इस जवाब को सुनकर के भावुक हो जाएं कि कितनी ईमानदार नेता हैं, पैसा नहीं है, देश की दूसरी गांधी हैं, त्याग की मूर्ति हैं, आप असलियत भी जान लीजिए। क्या सच में nirmala sitharaman गरीब हैं? ये बात जानते हैं चुनाव में उनके द्वारा दी गई अपनी संपत्ति की जानकारी के जरिए। माई नेता वेबसाइट के मुताबिक nirmala sitharaman की कुल संपत्ति दो करोड़ पचास लाख निन्यानवे हजार और तीन सौ छियानवे रुपए हैं। इसमें चल और अचल संपत्ति दोनों हैं। nirmala sitharaman के पास तीन सौ पंद्रह ग्राम सोना है और उनके पास दो किलो चांदी भी है। जैसा कि निर्मला जी ने अर्थव्यवस्था के लिए कहा था कि विकास दर में कमी है लेकिन ये मंदी नहीं है, ठीक वैसा ही है कुछ। पैसे की कमी नहीं है पर चुनाव लड़ने के लिए पैसा भी नहीं है। भाजपा ने आने वाले चुनावों के लिए टिकट बांटने का काम बहुत ही सतर्कता के साथ किया है। रोजगार से लेकर के महंगाई के मुद्दे पर फेल भाजपा ने बहुत सारे नेता मंत्रियों के टिकट काटे जिनके हारने के थोड़े भी आसार नजर आ रहे थे। ऊपर से निर्मला जी तो राज्यसभा सांसद हैं, उनकी लोकप्रियता जनता के बीच में नहीं है। ऐसे में nirmala sitharaman को टिकट ना दिया जाना भी कोई आश्चर्य की बात नहीं है। But nice save Nirmala ji. दो करोड़ से ज्यादा की संपत्ति क्या चुनाव लड़ने के लिए काफी नहीं है? क्या देश में सांसदी का चुनाव लड़ने के लिए अरबपति होना पड़ता है? आखिर कितना खर्चा करना पड़ता है लोकसभा में चुनाव लड़ने के लिए? इसका जवाब चुनाव आयोग से ही मिल जाता है। चुनाव आयोग के मुताबिक लोकसभा और विधानसभा चुनाव में उम्मीदवार के खर्च का दायरा अलग-अलग है। लोकसभा चुनाव में एक उम्मीदवार पंचानवे लाख रुपए तक खर्च कर सकता है। ये राशि दो हज़ार बाईस में बढ़ाई गई थी, इससे पहले ये सत्तर लाख रुपए थी। वहीं राज्य के विधानसभा चुनावों के लिए खर्च की सीमा अट्ठाईस लाख रुपए से बढ़ा करके चालीस लाख रुपए कर दी गई थी। nirmala sitharaman की कुल संपत्ति और चुनाव आयोग द्वारा स्वीकृत एक कैंडिडेट द्वारा खर्च की राशि देखें तो निर्मला जी चुनाव लड़ने में काफी सक्षम हैं। अब इस बात से यह सवाल उठता है कि क्या भाजपा के उम्मीदवारों को चुनाव लड़ने के लिए ज्यादा खर्चा करना पड़ता है? क्या भाजपा चुनाव आयोग के नियमों को धता बताकर मनमर्जी से पैसे लुटा करके चुनाव जीतती है? इसका जवाब भी आंकड़े देते हैं जो बहुत भयानक हैं।
कैसे भाजपा जितना पैसा इलेक्टोरल बॉन्ड जैसे खुफिया रास्तों से लेती है और उससे अपनी जीत खरीदती है। जिस देश में बेरोजगारी चरम पर है, भुखमरी बढ़ती जा रही है, महंगाई कमर तोड़ रही है, उस देश में दुनिया का सबसे महंगा चुनाव होता है। अमेरिका और चीन जैसे देश भी चुनावों में इतना खर्चा नहीं करते जितना दो हज़ार उन्नीस के भारत के लोकसभा चुनावों में हुआ। सी एम एस यानी सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज ने एक रिपोर्ट पेश की। रिपोर्ट से चुनावों में बेतहाशा और गैर जरूरी खर्चों की पोल खुल गई, जिसका इस्तेमाल वोटरों को लुभाने के लिए किया गया था। सी एम एस की इस रिपोर्ट के अनुसार इस चुनाव में प्रत्याशियों की ओर से करीब साठ हजार करोड़ रुपए खर्च किए गए थे। देश में चुनाव कराने की जिम्मेदारी चुनाव आयोग के ऊपर होती है। चुनाव आयोग की तरफ से दस हजार करोड़ खर्च हुए, लेकिन चुनाव लड़ रहे प्रत्याशियों ने साठ हजार करोड़ रुपए खर्च कर दिए। कुल मिलाकर सत्तर हजार करोड़ रुपए खर्च करके दो हज़ार उन्नीस का चुनाव लड़ा गया। जब सारी व्यवस्था दस हजार करोड़ में हो गई थी तो ये साठ हजार करोड़ कहां खर्च किए गए? अब बात nirmala sitharaman से शुरू हुई और चुनाव तक कैसे पहुंच गई? चुनाव में खर्च तो सारी पार्टियों ने ही किया होगा, बिल्कुल सही बात है, चुनाव में खर्च होता है, मगर कितना और कैसे खर्च होना चाहिए इसके भी तो नियम है। साठ हजार करोड़ का कुल पैंतालीस प्रतिशत अकेले भाजपा ने खर्च किया, बाकी पचपन प्रतिशत धनराशि देश की अन्य पार्टियों ने मिल करके खर्चा किया। वन नेशन वन इलेक्शन आपको याद होगा। वन नेशन वन इलेक्शन से चुनावों में खर्च कम होगा जैसा जुमला देने वाली मोदी सरकार में दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनावों के मुकाबले दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनावों में खर्च डबल हो जाता है, जिसके पीछे सबसे बड़ा कारण भाजपा ही साबित होती है। मजे की बात यह है कि कुछ मीडिया संस्थान दुनिया का सबसे महंगा चुनाव, अमेरिका को पीछे छोड़ा, ऐसे लिख रहे हैं जैसे कोई बहुत गर्व की बात हो। जनता का पैसा जनता तक नहीं पहुंचेगा, इस पैसे से नेता चुनाव खरीद रहे हैं। रिपोर्ट से एक बात यह भी साफ हो जाती है कि ना केवल चुनाव प्रचार के लिए बल्कि वोटर्स को खरीदने के लिए भी बड़ी संख्या में पैसे लुटाए गए। बड़ी संख्या में वोटर्स ने इस बात को स्वीकार किया कि मतदान के एक दिन पहले उनके बैंक अकाउंट में पैसे भेजे गए। लोगों ने कहा कि ये पैसा उन्हें सरकार ने भेजा है। ये सारी बातें सामने आने के बाद आपको क्या लगता है कि इस पर नकेल कसने की कोशिश चुनाव आयोग ने की है? बिल्कुल नहीं। कंट्रोल करना तो छोड़िए, मामला और बिगड़ रहा है। दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव खर्चे के मामले में दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा के चुनावों को पीछे छोड़ने वाले हैं। नए अनुमान बताते हैं कि आने वाले चुनावों में लगभग डेढ़ लाख करोड़, टू बी एग्जैक्ट एक दशमलव दो जीरो लाख करोड़ रुपए खर्च होने की संभावना है। यानी कि दो हज़ार चौदह में खर्च हुआ तीस हजार करोड़, उन्नीस में हुआ साठ हजार करोड़, जो अब डबल होकर हो जाएगा लगभग डेढ़ लाख करोड़। आंकड़े बताते हैं कि चाहे लोकसभा का चुनाव हो या फिर विधानसभा का, सबसे ज्यादा और बेतहाशा खर्च भाजपा करती है। दो हज़ार बाईस में पांच राज्यों यू पी, पंजाब, गोवा, मणिपुर, उत्तराखंड के चुनावों में भाजपा ने अकेले तीन सौ चौवालीस करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च किया था। ये सारे आंकड़े देखने के बाद nirmala sitharaman के इस दावे पर कि उनके जैसी भाजपा नेता के पास पैसे नहीं है चुनाव लड़ने के लिए, सुनकर हंसी आती है। और सवाल यह भी उठता है कि दुनिया की सबसे अमीर पार्टी, जिसे इलेक्टोरल बॉन्ड से लेकर के अन्य गुप्त तरीकों से चंदा मिलता है, उसके पैसे खा कौन रहा है कि उनके नेताओं को चुनाव लड़ने भर का भी फंड नहीं मिल पा रहा है। खैर, बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दें। आपकी क्या राय है, आपकी क्या सजेशन है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और ऐसे वीडियोस जो कि अन्य माध्यमों से आपके सामने नहीं आ पाते वो आते रहें, उसके लिए हमारे चैनल Molitics को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।